Hello my dear friends, कैसे हैं आप सब। Welcome back to Om Kleem Krishnaya Namaha. आज गोवर्धन पूजा के दिन अगर आप गौ माता की सेवा करेंगे और गौ माता को कुछ भी खिलाएंगे, मीठी चीज़, कोई भी मीठी चीज़ खिला सकते हैं, तो आप यकीन मानिए कि जितने मर्जी दुख तकलीफ़ क्यों ना हो आपके जीवन में, सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है, बहुत ज़्यादा असरदार होता है गौ माता की सेवा करना govardhan Puja के दिन। भगवान श्री कृष्ण स्वयं गौ माता के भक्त थे, उनकी सेवा किया करते थे, हम सब जानते हैं। तो गौ माता की सेवा करने से सारे कष्ट संकट दूर होते हैं जीवन के। हमारे शास्त्रों में भी कहा गया है कि जो व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा गौ माता की सेवा करते हैं उनके घर में एक तो धन की कभी कमी नहीं रहती, हमेशा धन के भंडार भरे रहते हैं। उनके जीवन से सारे कष्ट संकट, सारी कठिनाइयाँ, सारी रुकावटें दूर हो जाती हैं और फ्यूचर में, आने वाले टाइम में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती जो नियमित रूप से गौ माता की सेवा करते हैं। जो लोग गौ माता की सेवा करते हैं उनके सारे काम बनने लग जाते हैं, चाहे नौकरी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो लाइफ में, हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, सारे काम ऑटोमेटिकली बनने लग जाते हैं। नौकरी भी मिलती है, पैसा भी आता है, सुख समृद्धि भी आती है। तो गौ माता की सेवा करना वैसे भी बहुत अच्छा होता है, लेकिन govardhan Puja के दिन अगर आप गौ माता की सेवा करेंगे तो बहुत जल्दी आपको इसके लाभ मिलेंगे, बहुत जल्दी फल मिलेगा आपको। तो आज के दिन आप कुछ भी आप खिला सकते हैं, आप रोटी पे गुड़ रख के खिला सकते हैं, आप मीठे चावल बना के खिला दें, आप कोई मिठाई खिला दें, आप हरा चारा खिला दें, साथ में एक मीठी चीज़ ज़रूर खिलाएं, ठीक है। और खिलाना कैसे है आपने, जब आप अपने हाथ से खिलाएंगे सबसे पहले तो रख के नहीं, ज़मीन पे रख के नहीं खिलाना, आपके हाथ से गौ माता के मुंह में जाना चाहिए खाना, ठीक है। उसका ही विशेष महत्व है, तभी आपके कष्ट संकट दूर होंगे, तभी आपके ग्रह जो भी नेगेटिव प्लैनेट्स आपको रिजल्ट दे रहे हैं वो पॉजिटिव होंगे। तो अपने हाथ से खिलाना है और खिलाते समय आपने बोलना है कि हे गौ माता, मेरे जीवन से सारे कष्ट संकट दूर करें, ठीक है। खिलाते टाइम आपने ये बोलना है। जब आप खिला देंगे उसके बाद आपने गौ माता के मस्तक पे एक बार ज़रूर हाथ फेरें, बहुत अच्छा होगा। और मस्तक पे हाथ फेरते समय आपने बोलना है कि मेरी सभी इच्छाएं पूरी हों, ठीक है, मेरी सभी इच्छाएं पूरी हों, मेरी मनोकामनाएं पूरी हों, मेरी विशेस पूरी हों, जैसे भी आप चाहते हो इस तरीके से आपने बोलना है कि मेरी सभी इच्छाएं पूरी हों, मेरी सभी मनोकामनाएं पूरी हों, या फिर मेरी सभी विशेस पूरी हों, या जो भी मैं चाहती हूँ मुझे जीवन में मिले। इस तरीके से मस्तक पे हाथ फेरते समय आपने बोलना है, या मन ही मन आप बोल सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। आप देखोगे कि लाइफ में आपकी सारी विशेष पूरी होनी स्टार्ट हो जाएंगी, सारी रुकावटें दूर होनी शुरू हो जाएंगी। आज के दिन ये उपाय कर लेने के बाद अगर आप वीक में एक बार भी ये उपाय आप रिपीट करोगे, कभी भी कर सकते हैं। आज जैसे वेडनेसडे है तो आप नेक्स्ट वेडनेसडे भी कर सकते हैं, या आप कोई भी एक डे आप फिक्स कर लें, इस दिन मुझे गौ माता की सेवा करनी ही है। फ्राइडे को भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा होगा, ठीक है। तो आपने हमेशा जब भी आप गौ माता को कुछ ना कुछ खिलाएंगे, अपने हाथों से खिलाना है और उस समय आपने यही बोलना है कि मेरे जीवन के सभी कष्ट संकट दूर हो रहे हैं, ठीक है। और मस्तक पे हाथ फेरते समय आपने अपनी विश बोलनी है कि मेरी सभी विशेष पूरी हो रही हैं, या आप पर्टिकुलर एक विश के लिए भी बोल सकते हैं कि मेरी ये वाली विश पूरी हो रही है, ठीक है। इस तरीके से आपने बोलना है। एक बार ज़रूर बोलें, ज़्यादा भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आज के दिन ये ज़रूर फॉलो करें, किसी भी टाइम कर सकते हैं। कोशिश करें सूर्यास्त से पहले पहले करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.